इस एक लेक्चर के अंदर जो चीज़ आपको बताऊंगा that is related to number theory, और नंबर थ्योरी के अंदर दो जो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं उनके बारे में बात करेंगे, which is greatest common divisor यानी कि GCD और LCM। ये दो ऐसी चीज़ें हैं जो आपने बारहा सुनी होंगी, लेकिन आज हम इनको डिटेल में देखने वाले हैं इनसाइड नंबर थ्योरी लेक्चर। तो मैं यहाँ पे आपके सामने अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ, होपफुली ये स्क्रीन आपके सामने नज़र आ रही होगी, इस पर हम बात करते हैं। राइट, तो यहाँ पे अगर आप गौर से देखें तो हमारे पास जो पहली चीज़ है, जो आज की पहली टर्म है, that is greatest common divisor. क्योंकि हम mathematics और नंबर थ्योरी की बात कर रहे हैं, ये पूरी प्लेलिस्ट का लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हुआ है। अगर आप आज पहली दफ़ा सुन रहे हैं तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसको पहले देख लें। तो ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइज़र क्या होता है या GCD हम किससे बोलते हैं, इसकी मैं डेफिनेशन आपके सामने पहले गोरे वाली लेके आता हूँ, फिर हम अपनी डेफिनेशन को आगे रखते हैं, एंड then we will see कि ये दोनों किस तरीके से हमारे पास डिफरेंट वे में चलते हैं। सो ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइज़र जिसको हम GCD बोलते हैं, of two numbers is the largest number that can exactly divide both numbers without leaving a remainder. हम कल से बात कर रहे हैं कि रिमाइंडर नहीं छोड़ना, रिमाइंडर नहीं छोड़ना, रिमाइंडर नहीं छोड़ना, तो यहाँ पे भी रिमाइंडर छोड़े बगैर ही हमारी जो बात है वो चल रही है, ठीक है। सो अगर आप गौर करें ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइज़र क्या होता है, जब आपके पास कोई एक, यानी कि यहाँ पे GCD ऑफ टू नंबर्स, यानी कि 24 एंड 18 का GCD हमने देखना है, मैं प्लस का साइन गलती से लगा बैठा हूँ। सो दो नंबर का greatest common divisor, common divisor क्या है, यानी कि ऐसा डिवाइजर जो दोनों को डिवाइड करे, ठीक है। कल हमने रूल ऑफ डिविजिबिलिटी या रूल ऑफ डिवीजन हमने देखे थे, तो उसके अंदर ये दो चीज़ें हमने अब देखनी है। ये है जनाब हमारा ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर, ठीक है। और इसको अगर देखें हम गौर से तो मैं यहाँ पे दो क्वांटिटीज लिखता हूँ, अभी आपको समझ आ जाएगी। पहली है 24 और दूसरी हमारे पास है 18। हम इनको डिवाइड करते हैं। यहाँ पे मेरे पास सबसे पहले आता है 1, 1 पे डिवाइड दोनों हो जाएंगे, ठीक है। 2, 2 पे डिवाइड ये भी हो जाएगा, ये भी हो जाएगा, बिकॉज दो बारह बार चौबीस और दो छः, दो नौ बार अठारह, ठीक है, ये भी हो जाएगा। तो अगर हम 2 पे भी डिवाइड कर सकते हैं, 1 पे भी डिवाइड कर सकते हैं। फिर इसके बाद अगला जो हिस्सा है हमारे पास 3, ये दोनों 3 पे भी डिवाइड हो जाते हैं कि 3 आठ बार चौबीस, 3 छः बार अठारह। ये 4 पे डिवाइड होंगे कि नहीं होंगे, यू हैव टू सी। 4 छः बार चौबीस, लेकिन ये नहीं होगा हमारे पास, 4 पाँच बार बीस होते या 4 चार बार सोलह, तो 4 हमारा यहाँ से निकल गया।
फिर हमारे पास अगला आता है पाँच, पाँच पे दोनों ही नहीं डिवाइड होते, पाँच भी निकल गया। फिर हमारे पास आता है छः, छः चार बार चौबीस और छः तीन बार अठारह, छः पे भी डिवाइड होता है तो ये भी छः पे होता है। इसी तरीके से हमारे पास एक अगला डिवाइज़र भी आएगा जो यहाँ पे अगर देखें सात नहीं डिवाइड होता, आठ तीन बार चौबीस लेकिन अठारह नहीं होता तो ये भी नहीं आएगा, नौ भी नहीं आएगा। तो इसका मतलब है जब नौ भी नहीं आएगा so we can not go beyond nine. क्यों? नौ दो बार अठारह होते हैं। तो हमारे पास जो ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर आ रहा है वो छः है इन दोनों का, ठीक है। तो यहाँ पे छः इन दोनों का ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर है। और ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर का मतलब है कि दो नंबर मेरे पास लिखे हों, दोनों को जो सबसे बड़ा नंबर डिवाइड कर सकता है उसको हम ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर बोलते हैं। इसका जो है वो छः होगा इन दोनों का। तो सिंपल आपके पास इस तरीके से ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर जो है वो आ जाता है। अब अगला जो हमारे पास एक और रूल है that is kind of easy for you, आपने बड़ा सुना होगा लीस्ट कॉमन और फिर आपके पास है मल्टीपल, जिसको हम LCM भी बोलते हैं। LCM के बारे में आप लोगों को काफ़ी पता होगा, अगर किसी को नहीं पता तो please let me know LCM क्या होता है। ये बेसिक mathematics के अंदर हम ये चीज़ें देखते हैं। LCM जो है उन्हीं में से एक हमारे पास चीज़ है, ठीक है। तो LCM क्या होगा बताएंगे जी आप? चलें मैं यहाँ पे अगेन गोरे की डेफिनेशन को पहले लाता हूँ, फिर अपनी हम देखते हैं कि किस तरीके से इसको हम मद्देनजर रखते हुए आगे लेके चलेंगे। हमारे पास है जी जी LCM, यानी कि LCM क्या है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। मल्टीपल का आपको पता है, ठीक है। मल्टीपल का मतलब ये होता है कि जो चीज़ किसी इंटीजर के साथ मल्टीप्लाई कर दे तो उसका वो टू का मल्टीपल, फॉर एग्जांपल टू का मल्टीपल टू भी है, फोर भी है, सिक्स भी है एंड सो ऑन। तो हमारे पास the least common multiple of two numbers, तो दो नंबर है हमारे पास, से फॉर एग्जांपल हमारे पास है जनाब आपका तीन और चार, ये दो नंबर हैं। Is the smallest number that is a multiple of both number. Least का मतलब है सबसे छोटा, स्मॉलेस्ट, लीस्ट का मतलब है स्मॉलेस्ट, कॉमन मतलब दोनों का जो कॉमन हो, मल्टीपल मतलब जो उनका मल्टीपल है। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास तीन भी है और चार भी है, तीन के मल्टीपल हम लिखते हैं। तीन का सबसे पहला मल्टीपल क्या आता है, तीन ही है, दूसरा इसका मल्टीपल हो गया छः, चार का दूसरा मल्टीपल क्या हो गया आठ, फिर तीन का तीसरा मल्टीपल हो गया नौ, चार का तीसरा मल्टीपल हो गया बारह, तीन का चौथा मल्टीपल हो गया बारह जो यहां पे पहले ही मौजूद है। तो हमारे पास दोनों के कॉमन मल्टीपल्स यहां पे आ चुके हैं, ठीक है। सो अगर आप गौर करें हमारे पास लीस्ट कॉमन मल्टीपल आपको इस तरीके से पता चलते हैं, यानी कि आपके पास दो नंबर हैं या दो से ज़्यादा नंबर्स भी हैं, आप उनके कॉमन मल्टीपल्स जो हैं वो फाइंड कर सकते हैं, जिसे हम LCM भी कहते हैं। And there are many other methods जिनको आप मद्देनजर रखते हुए कॉमन मल्टीपल्स जो हैं वो उन्हें निकाल सकते हैं, ठीक है। तो कॉमन मल्टीपल्स बताने का मकसद ये था कि आपको पता हो कि हमारे पास कॉमन मल्टीपल किस तरीके से निकलता है।
यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। तो हमारे पास लीस्ट कॉमन मल्टीपल जिसको हम LCM बोलते हैं और हमारे पास दूसरा आ गया है ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर। ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं आपके पास नंबर थ्योरी के अंदर, क्योंकि जब आप नंबर से डील कर रहे होते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि जो मेरे पास मल्टीपल नंबर आ रहे हैं इनके कॉमन डिवाइजर, सबसे बड़े वाला कॉमन डिवाइजर क्या है, जहां पे आगे आगे कंप्यूटेशन रुक जाएगी बेसिकली। तो कंप्यूटेशन को बचाने के लिए आप ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर यानी कि GCD, इसको अगर मैं यहाँ पे लिखूँ तो GCD आप निकालते हैं, GCD निकालते हैं, ठीक है। GCD मतलब greatest common divisor. And second one is LCM यानी कि लीस्ट कॉमन मल्टीपल, जहां से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये दोनों यहाँ पे एक दूसरे का रिलेशनशिप रखते हैं। और मैथमेटिक की ये यही डेफिनेशन थी कि आप डिफरेंट, अ, नंबर्स का जो है वो रिलेशनशिप जो है उन्हें भी देखते हैं। तो GCD और LCM को आपने देखना है। और एक और तरीका मैं आपको बता देता हूँ, ये दोनों चीज़ें फाइंड आउट कैसे की जाती हैं, ये आपकी छोटी सी असाइनमेंट है, how to find a greatest common divisor यानी कि GCD, या how to find a least common multiple, इसको फाइंड आउट कैसे किया जाता है। There are few mathematical operations जो आप जब इसको सर्च करेंगे आपको तब वो समझ आ जाएगी।